नमस्कार मित्रों आपको मेरे डॉक्टर गुरुजी चैनल में स्वागत है मित्रों आज एक बहुती महत्वपून विशे में चर्चा लेकर आपके सामने आया हूँ हम मित्रों हम ब्रिहस्पती की महादश्या के फल के बारे में चर्चा करेंगे मित्रों मैं बता दूँ देव गुरु ब्रिहस्पती ब्रहमान का एक बहुती महत्वपून देवता है जिसके उपर देव गुरु ब्रिहस्पती की किरपा हो जाती है उसे और मुड़कर देखना नहीं पड़ता है और जिसके उपर देवगुरू ब्रहसपती किरपा नहीं रहती, वो जीवन में कई संकटों से गुजरता है, कई गलतियां करता है, और कभी लाव की स्थिति को प्राप नहीं कर पाता, ना सांसारिक जगत में और ना ही आध्यादिमी जगत में. मितरों, ये मैं आपको बता दूँ, यदि कुंडली में ब्रहसपती कारक हो, उच राशी, मूल त्रीकोन राशी, सोह राशी या मितर राशी में स्थित हो, शुप ग्रह से युक्थ अर्थवा द्रिष्ट हो, ताथ केंद्र अर्थवा त्रीकोन में स्थित हो, तो अपनी राज्य कृपा प्राप्त करता है प्रमोशन होती है गुरु कृपा से विद्या प्राप्त करता है देव अराधना में चित रमता है तता जातक धन, कीटी और वैभब प्राप्त कर लेता है मित्रों मैं बता दू ब्रिस्पती की शुपदशा में जातक चुनाप में विजई होकर ग्रामसवा का प्राधान, पाली का प्रधान, विधानसवा का सदस्य तक बन जाता है केंद्रिय मंद्री मंदल की कृपा पाकर धन धानने में विद्धिप कर लेता है तो यशो भागी होता है दर्शन के पती उसकी रूची बढ़ती है वेत, विदांग का ध्यन करने का अफसर मिलता है तो जातक अनीक अच्छे ग्रंतों की रचना करता है जिसके कारण देश, विदेश में उसकी ख्याती फैलती है मित्रों अनीक वरिष्ट अधिकारियों से उसके संपर्ग बढ़ते हैं विदेश यात्रा के योग बनते हैं तो राज्यरिकार प्रात करने के अफसर भी मिलते हैं जातक का बौधिक विकास होकर उसमें नयाय करने क्षमता आती है तो जातक ऐसे कारे करता है जिससे देश और समाज का कल्यान हो वो धार्मिक कारों में विशेश रूची लेता है तब प्याव व धार्मिक स्तानों का निर्मान में धन व्या करता है कथा किर्थन में बढ़ चड़ कर भाग लेता है ब्रामन, गौ, गुरु और साधों का आधर सितकार का सधाय तथ पर रहता है मित्रों में बता दूँ ब्रस्पति की शूप दशा में जातक के घर में अनेक मंगल कारे होते हैं देहे में निरोकता वा मन में प्रसंता बनी रहती है पुत्र होने से मन में हर्श होता है घर में शुक शांती बनी रहती है पत्नी का विशेश अनुगरा प्राप्त होता है शात्रू परास्त होते हैं वात विवात में उसे विजय मिलती है परिक्षार्थी इन दिनों में सवल होते है प्रतियोक्ता परिक्षा में सवलता मिलती है तो उच्छ पत्त की प्राप्ती होती है मित्रों जातक की मंत्रना शक्ती का विकास होता है तो उसकी सभी अभिलाशाएं पूर्ण हो जाती है जातक इस दशाकाली में राज्ये के और से उच्छ समान वा पुरुसका भी प्राप्त करता है यदि ब्रस्पति उच्छ राशी का है लेकिन नवामश में नीच का हो गया हो तो जातक घोर कस्ट भोगता है उसका चेहरा काला पड़ जाता है इस्तरी से वियोग होता है संतान के करन अप्यश मिलता है यदि ब्रस्पति आकारक हो नीच राशी, शत्रु राशी, अस्थ, वक्री एवं पाप, मध्यस्थ में होकर बुरे भावों में स्तित हो तो पापी ग्रस से ततलिस्थ हो अनेक अशुबलाब ही जीवन में देखने को मिलता है यदि ब्रस्पति राहू संबंध करता हो तो जातक को साप काट लेता है विश्पान से धेपिडा भोगनी परती है, शत्रु के द्वरा शत्रु घात का भेह रहता है यदि ब्रस्पति मारक ग्रा के साथ हो तो मित्यू तुल्ल कस्ट होती है स्त्री पुत्रों दर अपमानित होना पड़ता है, अनीक गस्ट जिलने पड़ते है जातक में अधिर्टा आ जाती है, स्त्री मर्ति से कोई काम नहीं करता है हर दिख असवलता मिलती है, वो गौ, ब्रामन, गुरु से दिरेश रखता है अपने उच अधिकारियों का विरोध करता है और उनका विरोध सामना करना पड़ता है और ज्यादा कि प्रोमोशन में बार बार बादा आता है मित्रों मैं बता दूँ कि यदि ब्रस्पती शूप नहीं है तो आपके जीवन में ना तो प्रमोशन होगा ना उम्नती होगी जहां भी जाएंगे आगे नहीं बढ़बाएंगे इसलिए ब्रहस्पती का शुब होना जनम कुडली में एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है अगर शुब नहीं है तो उसको शुब करने के लिए क्या क्या उपाई है आने वाले टॉक्स में मैं इस उपाई के बारे में बताऊंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिये देखती रहेगा धन्यवाद दोस्तों फिर मिलेंगे थैंक यू